Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. कैसे हैं फ्रेंड, उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट का एक comment आ रहा है कि JP University छपरा स्नातक पार्ट थर्ड सेशन बीस तेईस, अगर हम पार्ट वन में प्रमोटेड हैं तो पार्ट थ्री में नामांकन होगा या नहीं होगा। आपको इनसे सावधान रहना होगा। इन सारी बिंदु पर इस वीडियो के माध्यम से हम एक एक करके आपको सभी सवालों का जवाब देने वाले हैं, तो आप सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि आप सभी अच्छे तरीके से समझ सकें। और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली सभी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी को सही समय से मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला सवाल कि स्नातक पार्ट थर्ड सेशन बीस तेईस पार्ट वन प्रमोटेड है तो पार्ट थ्री में नामांकन होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड, साफ साफ शब्दों में कहा जाए तो पार्ट थ्री में आपका नामांकन नहीं होगा अगर आपका पार्ट वन प्रमोटेड है तो। सबसे पहले आपको पार्ट वन क्लियर करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोगों का पार्ट थर्ड में एडमिशन हो पाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ये भी comment करते हैं कि पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, पार्ट वन प्रमोटेड है तो। तो आप लोगों का नामांकन नहीं होगा, आप सभी पार्ट थर्ड का परीक्षा फॉर्म कैसे भरेंगे? तो आप लोगों का पहले पार्ट वन क्लियर करना पड़ेगा। सवाल है कि पार्ट वन जब प्रमोटेड है तो पार्ट वन का एग्जाम होगा तो कब होगा? तो फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि JP University में अभी पार्ट वन का जो एग्जाम होगा वह स्पेशल एग्जाम के तहत होगा। आप सभी समझ सकते हैं कि पिछले जो भी सेशन है बाईस पच्चीस पार्ट वन का तो एग्जाम हो चुका है, उसके बाद जो सेशन था तेईस सत्ताईस वह सेमेस्टर वाइज हो चुका, तो सेमेस्टर वाइज के साथ तो होगा नहीं। जो भी छात्र छात्राएं पार्ट वन में प्रमोटेड हैं अगर उनका एग्जाम होगा तो वह होगा स्पेशल एग्जाम। यहाँ पर कुछ जानकारी आपको मैं देना चाहूँगा जिनसे आपको बिल्कुल सावधान रहने की ज़रूरत है। बहुत बार क्या होता है कि दलाल के चक्कर में छात्र छात्राएं पड़ जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि पार्ट वन प्रमोटेड है, उनका पार्ट थर्ड में नामांकन लेना है, तो वे क्या करते हैं कि दलाल के चक्कर में पड़ जाते हैं। दलाल क्या करते हैं कि उनको जाली सर्टिफिकेट पार्ट वन का बना करके दे देते हैं और छात्र छात्राएं समझ बैठते हैं कि मैं पार्ट वन पास हो चुका हूं और वे पार्ट थर्ड का परीक्षा फॉर्म भर देते हैं।
पार्ट थर्ड का एग्जाम भी हो जाता है, लेकिन जब उनका रिजल्ट जारी होता है तो वहाँ पर उनका रिजल्ट पेंडिंग दिखाता है। वहाँ पर साफ-साफ शब्दों में लिखा रहता है कि आपने पार्ट वन तो अभी क्लियर ही नहीं किया गया है। तो आप लोगों को दलाल से भी सावधान रहना होगा। आप लोग कैसे पकड़े जाते हैं, दलाल के चक्कर में पड़ जाते हैं, तो सबसे पहले इसको जान लें। JP University या किसी यूनिवर्सिटी में दो टीआर होता है। टीआर एक होता है आपके कॉलेज में, एक होता है आपके यूनिवर्सिटी में। तो क्या होता है कि दलाल आपका जो रिजल्ट है वह तो जाली बना करके दे देते हैं और जो आपका टीआर होता है उसमें अपडेट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अब तो पैसा लेकर के आपका जाली काम किए हैं तो टीआर में कहाँ से अपडेट करेंगे, टीआर तो ऑफिशियल हो गया। तो जब तक टीआर में अपडेट नहीं होगा तब तक आपका जाली ही है। तो इस तरह से आपको दलालों के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना है। अगर आप सभी दलालों के चक्कर में पड़ते हैं तो आपका रिजल्ट तो बर्बाद होगा ही होगा, आपका साल भी बर्बाद हो जाएगा। तो कृपया आप सभी बिल्कुल दलाल के चक्कर में न पड़ें। अगर आप पार्ट वन में प्रमोटेड हैं तो पार्ट वन का एग्जाम होगा, स्पेशल एग्जाम होगा, उसमें आप सभी दे करके पार्ट थर्ड का एग्जाम देंगे जब आगे आपका पार्ट थर्ड का एग्जाम होगा अगले सेशन का। बहुत स्टूडेंट तो ये भी कमेंट करेंगे कि अभी पार्ट वन में मैं प्रमोटेड था, बाईस पच्चीस के साथ एग्जाम दिया था, बाईस पच्चीस का अभी रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। तो, तो फ्रेंड आप सभी वेट कर लीजिए, बाईस पच्चीस का अभी रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है। अगर उसमें पास है तो ठीक है, लेकिन अगर उसमें भी रिजल्ट गड़बड़ होता है तो बस आपको अब स्पेशल का ही इंतजार करना होगा। उम्मीद है कि आप सभी पास हो ही जाइएगा। चलिए फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि आप सभी इन बातों को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।